जी, राजीव सातव जी, अबिच चावडा जी, आनंद चोधरी जी, पुना जी, कामित जी, सुनिल कामित जी, विलभाई जी, शैलेश परमार जी, हमारे कैंडिडेट्स, तुशार चोधरी जी, धरमेश पतेल जी, अशोक अदिवादा जी, स्टेज पे वरिश नेता, प्यारे कारे करता, भाई और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, इतनी गर्मी में, इतनी गर्मी में आप सब आए, मेरी बात सुनने आए, इसके लिए मैं आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ, यह देगो भईया, निया नारा चला है, पहले नारा हुआ करता था, अच्छे दिन, जनता कहती थी, आएंगे, और गुजरात ने, 26 के 26 सिटें, नरेंद्र मोदी जी को प्रधान मंत्री बनने के लिए दी, और प्रधान मंत्री ने कहा, गुजरात की जनता से कहा, आदिवासियों से कहा, युवाओं से कहा, माताओं बहनों से कहा, मुझे प्रधान मंत्री मत बनाओ, मुझे 26 सीटे दो मगर मुझे प्रधान मंत्री नहीं बनना है मुझे चौकीदार बनना है अच्छा यहाँ जो किसान बैटे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या किसान के घर में चौकीदार दिखता है जो यहाँ बेरोजगार युवा आए हैं उनसे पूछना चाहता हूँ बेरोजगार युवा के घर के सामने चौकीदार दिखता है ना चौकीदार तो अनिल अमबानी के घर के सामने दिखाई देता है चौकीदार तो मेहुल चौकसी निरव मोदी विजेव मालिया इनके घर के सामने दिखाई देता है सही बात है न तो चौकिदार ने आपसे ये नहीं बताया वो किसकी चौकिदारी करने जा रहे थे ये देखो और आपकी जो जमीन है अब देखिए राफाइल मामले में चोरी तो की पुरा देश जानता है कि एरफॉर्स से नरेंद्र मोदीजी ने 30,000 करोड रुपए चोरी करके अनिल अमबानी की जेब में डाले फ्रांस के राश्टरपती ने कहा फ्रांस के राश्टरपती ने कहा कि हिंदुस्तान के चौकिदार ने मुझे बताया कि 526 करोड रुपए का हवाईजास 1600 करोड रुपए में खरीदो हिंदुस्तान में मत बनाओ हिंदुस्तान के युवाउं को रोजगार मत दिलवाओ फ्रांस में हवाईजास बनवाओ मगर अनिल अमबानी को कॉंट्राक देना पड़ेगा फ्रांस के राश्टरपती ने बात बोली मगर नरेंद्र मोधी जी ने राफाईल मामले में तो छोटी चोरी की है तीस हजार करोड रुपए छोटी चोरी है उनके लिए सबसे बड़ी चोरी सबसे बड़ी चोरी नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के गुजराद के किसानों से की है माताओं बेनों से केरुसीन की जो सबसिटी होती थी वो चीनी है आपसे कहा कि ग्यास सिलिंडर आपको दूँगा और माताओं बेनों से ग्यास सिलिंडर के लिए जादा पैसे लेते हैं किसानों से कहा मैं आपको बताता हूँ चोरी कैसे की सबसे पहले आपसे कहा कि देखो मैं कर्जा माफ करूंगा हुआ कर्जा माफ अब देखिए करनाटक में कर्जा माफ हुआ मैंने करनाटक के पीज़ चीफ मिनिस्टर पूछा बताओ वहिया कितने रुपे दिये आपने करनाटक के किसान को जड़ जबाब मिला 11,000 करूर रुपे सरकार ने करनाटक के किसान को दिये मतलब आपका कर्जा माफ ने किया मतलब 10-15,000 करूर रुपे आपसे उन्होंने चुरी किया उसके बाद आपसे कहते है कि देखिए आपका नुक्सान होता है आपको बीमा की ज़रूरत है इंशोरंस की ज़रूरत है हिंदोस्तान का पूरा का पूरा इंशोरंस का ढाचा उन्होंने उन्हीं 15 अदियोग्पतियों को दिया अलग-अलग districts बाड़ दिये जम्मू कश्मीर की बात करते है मगर आपको यशे नहीं बताया कि जम्मू कश्मीर का पूरा का पूरा बीमा का business अनिल अमभानी को दे दिया अलग-अलग districts पकड़ा दिये ये लो भईया अमभानी जी ये लो 15-20 डिस्ट्रिक्ट अदानी जी ये लो आप 10-15 डिस्ट्रिक्ट लो मालिया जी आप थोड़े से लो नीरभ मोधी जी आप लो सब को अलग-अलग डिस्ट्रिक्स पकड़ा दिये नुकसान होता है आंधी आती है तुफान आता है आपके जेब में से पैसा निकलता है और पिर जब आपको पैसे देने का समय आता है आपसे कहते हैं भी आपको पैसा नहीं देंगे वो तो दस हजार क्रोर रुपे नरिंद्र, मोधी जी के पंदरा लोगों को हमने दे दिया पहले दे दिया आपको ब्यमा का पैसा नहीं मिलना वाला आपसे बोनस चुरी किया MSP नहीं देते है, आपको सही दाम नहीं देते और अभी मैंने सिर्फ किसानों की बात की अभी मैंने नोट बंदी की बात तो शुरू ही नहीं की गबबर सिंग टैक्सी बात शुरू ही नहीं की जहां उन्होंने करोनों युवाओं से रोजगार चीना चोटे दुकानदारों से उनका उनकी जिन्दगी चीनी तो हमने निन्ने लिया आए देखिए किसानों के लिए हम दो काम जैसे ही चुनाओ जीतेंगे दो काम हम करने जा रहे है मद्यप्रदेश, राजिस्तान, 36 गार, करनाटक, पंजाब की बात तो बताई आप दो दिन के अंदर हमने इन स्टेट्स में कर्जा माफ किया और मैंने आपसे वाइदा किया था और मैं वाइदा नहीं तोड़ता हूँ, मैंने वाइदा किया था गुजरात में कॉंग्रेस की सरकार बनाओ, दस दिन में हम कर्जा माफ करके दिखा देंगे वो थोड़ी कमी रह गई, कहना पर रहा है थोड़ी कमी रह गई गुजरात में आपने पूरी कोशिश की थोड़ी सी कमी रह गई, सरकार नहीं बनी मगर मैं किसानों को बताना चाहता हूँ, 2019 में हम आपके लिए क्या करना चाहते है हर साल हिंदुस्तान का बज़र बनता है उसमें सरकार पैसा कहां डालेगी, पूरा पूरा देश को बताया जाता है इस साल हमने निन्ने लिया है कि एक बज़ट नहीं बनेगा, दो बज़ट बनेंगे एक बज़ट नैशनल बज़ट होगा, दूसरा बज़ट, स्पेशल किसान का बज़ट होगा उसमें साल की शुरुवात नहीं आपको बता दिया जाएगा MSP आपकी इतनी बढ़ाई जाएगी आंधी आएगा तुफान आएगा तो आपका इतना कॉम्पेंसेशन मिलेगा इन डिस्ट्रिक्स में हम फूड प्रोसेसिंग के कार खाने लगाएंगे इस प्रकार की टेक्नॉलोजी हम आपको देंगे इतना आपका कर्जा माफ होगा पूरा का पूरा आपको शुरुवात में इस साल के शुरुवात में ही पता लग जाएगा दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा हम किसान को मैसेज देना चाहते हैं नरेंडर मोधी जी कहते है हिंदुस्तान को किसान की कोई ज़रूरत नहीं हम आपको मैसेज देना चाहते हैं कि हिंदुस्तान किसान के बिना चले ही नहीं सकता खड़ा ही नहीं हो सकता है और हम आपके साथ खड़े है और अगर उनका कर्जा माफ होगा 3,50,000 क्रोड रुपए अगर सबसे बड़े लोगों का कर्जा माफ हो सकता है तो किसान का भी कर्जा माफ किया जा सकता है एक छोटा सा सवाल जो यहां किसान आए है आप अगबार पढ़ते हो आपने देखा होगा अने लंबानी ने 45,000 क्रोड रुपए हिंदुस्तान के बैंक का पैसा लिया वापिस नहीं दिया विजह मालिया 10,000 क्रोड रुपए मेहल चौक्सी 35,000 क्रोड रुपए मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ ये जो चोड है बैंक से इनोंने पैसा लिया वापिस नहीं दिया ये जेल नहीं गए मगर जब गुजरात का किसान जिसने देश को सफेद करांती दी हरी करांती दी जब गुजरात का किसान बीस हजार रुपय का बैंक लोन लेता है और वापिस नहीं दे पाता है तो उसे जेल में डाल दिया जाता है क्या ये आपको न्याय लगता है क्या ये आपको ठीक लगता है कि अने लंबानी जेल से बाहर बैखे और हिंदुस्तान का किसान गुजरात का किसान 20,000 रुपे के लिए अंदर हो जाए जेल में अंदर हो जाए सही लगता है आपको मुझे भी सही नहीं लगता है यह अन्याय है और इसलिए इसलिए हमने मैनिफेस्टों में लिख दिया है हमारा मैनिफेस्टो न्याय का मैनिफेस्टों है हमने मैनिफेस्टों में लिख दिया है 2019 में जैसे ही कॉंग्रेस की सरकार बनेगी हम कानून बदल देंगे हिंदुस्तान का कोई भी किसान गुजरात का कोई भी किसान बैंक लोन लेने के बाद अगर पैसा नहीं लोटाएगा उसे जेल में नहीं डाला जा सकेगा कर लो जो करना है मोधी जी मगर कर्जे के लिए हिंदुस्तान का कोई भी किसान जेल में नहीं जाएगा आप उनकी चोकीदारी करोगे हम इनकी रक्षा करेंगे अपने-पने मन बनाया है कि आप अने-लम्बानी के चोकीदार हो मैं उल्चोक्सी के चोकीदार हो निरवमोदी के चोकीदार हो तो मैंने भी मन बना लिया है मैं किसानों का हूँ आ जाओ मैदान में लड़ लेते हैं देख लेते हैं कौन जीतेगा आने लंबानी जीतेगा या हिंदुस्तान का किसान जीतेगा पता लग जाएगा आपको दो मिनट में हंदुस्टान की शक्तif पता लग जाएगी समझा जाएगी और किसानों के लिए मजदूरों के लिए हमने एक और एक और उपाई ने काला है और उसको हमने न्याय योजना नाम दिया है न्याय योजना मज़धार बात है अब सुनिये और ये जो माता हैं मैंने आई हैं मैं आपको बता रहा हूँ अच्छी तरह सुनिए नरेंद्र मोधी जी ने लाकों करोर रुपे हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों को दिया मगर आपसे जूटा वाइदर किया तब पंदा लग रुपे दूँगा यादे चौकिदार बनाओ 15 लाक बैंक अकाउंट में पता लगा आठ बज़े रात को चौकिदार कहता है भाइ और बेनो मितरों ये बाच सो रुपे का नोट है ये हजार रुपे का नोट है इससे थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है इससे काला धन इतनी जल्दी से बदला नहीं जा सकता मुझे 2000 रुपे का नोट चाहिए तो मैं इसको रद करने जा रहा हूँ मैं गुलावी वाला 2000 रुपे वाला नोट बनाऊंगा उससे अदानी का पैसा, अम्बानी का पैसा असानी से बदला जाएगा तुम्हारा पैसा में ले रहा हूँ और आपको लाइन में घड़ा कर दिया 500 रुपे, 1000 रुपे आपकी जेव से निकाल दिये कहां 15 राग देने के बाद कि अच्छा बाई और बहनो, लाइन में आपने अनली लंबानी को खड़ा देखा लाइन में चोर खड़े थे ना, लाइन में इमानदार आदिवासी, इमानदार किसान, इमानदार युवा तो पंदाला का जूट बोला ना उन्होंने तो मैंने कॉंग्रेस पार्टी के एकॉनोमिस से पूछा, मैंने का वही आए एक बात बताओ आप मुझे अलग अलग चीजों के बारे में बोलते हो एकॉनोमी के बारे में बोलते हो, ग्रोथ के बारे में बोलते हो, मुझे एक बात समझाओ आप विद्वान लोग हो मेरे एक सवाल का जवाब दो ये नरेन रमुदी ने 15 लाग रुपे बोला था ना ये जूट था मुझे सचा ही बताओ मैं हिंदुस्तान के अर्द्रवस्ता नश्ट नहीं करना चाहता हूँ मगर मैं ये समझना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान के हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी अगर पैसा डालना चाहे तो कितने रुपे डाल सकती है मुझे कहते हैं ये आपने क्या पूछ लिया मैंने कहा मुझे कोई फर्द नहीं पठता मुझे आप एक नंबर दो मुझे थियरी नहीं सुननी लंबे बाश्चन नहीं सुनने मुझे आप वो नंबर दो जो मैं हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में बिना एकॉनमी को बिना अर्भ व्यवस्ता को नश्ट के डाल दू अभी बताने की जरूँए नहीं है वापिस जाओ काम करो दुनिया के एकॉनमिस से पूछो सबसे अच्छे एकॉनमिस से जाके पूछो मगर मुझे एक कागस पे नंबर लिखके दे दो तीन चार महीने बाद वापिस आए मेरे ऑफिस में सफेद कागस पे नंबर लिख दिया 72,000 जो बड़े चालू होते हैं मैंने उनसे का यह 72,000 कितने समय में 10 साल में, 15 साल में, 20 साल में 72,000 कितने समय में कहते हैं 72,000 रुपे एक साल में मैंने का 72,000 रुपे एक साल में कितने लोगों को पंदा लोगों को ते नहीं ना कहते नहीं मैंने का कितने लोगों को कहते पाँच करोर लोगों को कहते पाँच करोर परिवारों को पच्चिस करोर लोगों को मैंने का हाँ भई अब काम की बात कही आपने पच्चिस करोर लोगों को साल के 72,000 रुपए है पांच साल में 3,60,000 रुपए यह सच्चाई पंद्रा लाग है जूप तो यहाँ जो किसान आए है यहाँ जो मजदूर आए है आदिवासी, गलिट बेरोजगार युगा आए है मैं आपको बताना चाहता हूँ जैसे ही 2019 में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी नरेन रमोदी ने अने लंबादी को दिया ना 45,000 क्रोड रुपए 20% हिंदूस्तान के सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में सीधा पैसा डाल रहा हूँ मैं डायरेक्ट सीधा बैंक अकाउंट में हर महीने आप अपने बैंक अकाउंट को देखोगे हर महीने उसमें खटक से जैसे मोबाइल फोन बचता है खटक से वहाँ पैसा आएगा साल के 72,000 पांच साल के 3,60,000 यह है कॉंग्रेस पार्टी का गरीबी पे सर्जिकल स्ट्राइक धड़ाक से हमने मन मना लिया है नरेन रमोदी जी ने गरीबों पर सर्जिकल स्ट्राइक किया किसानों पर सर्जिकल स्ट्राइक किया बेरोजगार युवाँ पर सर्जिकल स्ट्राइक किया दुकांदारों पर सर्जिकल स्ट्राइक किया हम गरीबी पे सर्जिकल स्काइट करेंगे बहतर हजार गरीबी पे वार और मैं गैरंटी दे रहा हूँ आपको जैसे मैंने वहाँ पे मध्यप्रदेश राजिस्तान में कहा भईया दस दिन दस दिन के अंदर कर्जा माफ हो जाएगा मैं आपसे कह रहा हूँ मैं यहाँ आपसे रिष्टा बनाने आया हूँ लंबा रिष्टा है मैं आपसे जूट बोलने नहीं आया हूँ तीन चार महिने का काम करने नहीं आया हूँ मैं आपको बता रहा हूँ ग्यारंटी करके बता रहा हूँ देखे नरेंद्र मोजी जी ने जो आप से पैसा छीन के निकाला, एक तो अनिलम मानी के जेब में डाला, विजब मालिया इन लोगों के जेब में डाला, उन्हों ने ये पैसा हिंदुस्तान से दूसरे देशों में ले लिया, पूरा का पूरा पूरा पैसा, जो नरेंद्र मो अनिलम्मानी की जेब में गया, नीरव मोधी की जेब में गया, लंडन गया एरफोर्ट से पैसा लिया, राफाइल चोगिदार चोर, ठीक है, अब क्या हुआ, आपके जेब से पैसा निकला जैसे आपके जेब से पैसा निकला गुजरात के गाहों से पैसा निकला सूरत से पैसा निकला शेहरों से पैसा निकला आपने माल खरीदना बंद कर लिया आपने शर्ट, पैंट, गड़ी, मुबाइल फोन सब कुछ खरीदना बंद कर लिया जैसे आपने खरीदना बंद किया वैसे हिंदुस्तान की फैक्टरिया बंद हो गई जैसे हिंदुस्तान की फैक्टरिया बंद हो गई बेरोजगारी शुरू हो गई 45 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज है हिंदुस्तान में 27,000 युवाओं से 24 गंटे में 27,000 युवाओं से रोजगार चोरी करता है नरेंदमोदी चोकिदार चोरी करता है अब नियाई योजना का पैसा आएगा डायरेक्ट आपके जेब में जाएगा अच्छा एक बात यहाँ पे बहुत सारे पुर्ष बैठे हैं आप मुझसे गुस्सा मत होना मगर जो पैसा जाएगा नयाई योजना का यह हमारे माताएं बहनों के बैंक अकाउंट में जाएगा बात में मत बोलना मैं इनके बैंक अकाउंट में डालना हूँ सीधा इनके बैंक अकाउंट में जाएगा मगा जब इनके bank account में पैसा जाएगा आप लोग माल खरीदना शुरू करोगे कोई shirt खरीदेगा साबून खरीदेगा toothpaste खरीदेगा toothbrush खरीदेगा shirt, pants, mobile phone जैसे ही आप माल खरीदना शुरू करोगे factory चालू हो जाएगी जैसे ही factory चालू हो जाएगी बेरोजगारी खतम हो जाएगी simple सा system है तो न्याई योजना सिर्फ आपके जिब में पैसा नहीं डालेगी न्याई योजना हिंदुस्तान की अर्ध विवस्ता को jump start कर देगी जैसे engine start होता ना उसमें petrol डालते ही चावी गुमाते ही engine start होता है वैसे ही न्याई योजना हिंदुस्तान की अर्ध विवस्ता के engine में petrol डालेगी चावी गुमाएंगे दडाक सा start हो जाएगा मकर start कौन करेगा start हिंदुस्तान के गरीब लोग करेंगे किसान करेंगे मजदूर करेंगे जीस्टी के बात करता हूँ आपने पूछा सवाल तो यहां पे बहुत सारे दुकानदार है चोटे बिजनेस वाले है मिदल साइज बिजनेस मैं बताता हूँ दो में बताता हूँ नरेन दर मोदी गबबर सिंग टैक्स लाए पांच अलग अलग टैक्स 28% टैक्स किसानों को टैक्स देना पड़ता था चोटे दुकानदारों को सब को टैक्स देना पड़ता है 2019 में हमारी सरकार आएगी हमने प्लैनिंग कर दिया वहिया आंकरे निकालनी है 2019 में हमारी सरकार आएगी हम आपको 6 महीने का अंदर गबबर सिंग टैक्स हटा के GST दे देंगे एक टैक्स होगा कम से कम टैक्स होगा 28% नहीं कम से कम टैक्स होगा और यह आपको हर महीने फॉर्म बढ़ने पड़ते हैं यह आपको नहीं बढ़ने पड़ेंगी और यह जो आपके पास रिश्वत लेने लोगा आते हैं यह नहीं आपाएंगे, खतम कहां निए, पैट्रोल आचे मुझे सवाल पूछे लो, यह आप नरेंद मोजी जी से पूछो ना, पाँच साल नरेंद मोजी ने पैट्रोल डीजल का क्या किया, पूरी दुनिया में ले देखो, सबसे पहले क्या हो, मैं तो बोलूगा, बोलूगा, मैंने आपसे बोला, मैंने आपसे बिलो, देखो, मैं चौकिदार नहीं हूँ किसी का, मैं किसानों का आदमी हूँ, मैं मज़ूरों का आदमी हूँ, छोते दुखनबारों का आदमी हूँ, जो भी कमजोर है पैसा निगाल के आपके जे में डालने वाला हूं यह मेरी मार्केटिंग नहीं करते मुझे इनकी कोई ज़रूरत नहीं है आप टीवी देखो अगबार पड़ो यह पूरी पूरी नरेंदर बोदी की मार्केटिंग करते हैं मीडियाओं उसे पूछो इनको लिखने नहीं देते हैं इनको मालिक लिखने नहीं देते हैं यह मुझे आके कहते हैं भाईया आप बचाओ हमें आप हमें बचाओ नरेंदर बोदी की मार्केटिंग होरी है पूरा पूरा पैसा नरेंदर बोदी गरीबों से चिंता है अनेलमानी जैसे लोगों देता है वो इनकी मार्केनिंग करते है यह गुबारा हम फोड़ने जा रहे हैं 2019 में और आप लोग फोड़ोगे निया योजना का हम लाएंगे और जो गरीबों के लिए होना चाहिए होगा अचाहा आखरी बात कहना चाहता हूँ देखिए यहां हमारे आदिवासी भाईया आए है हम आपके लिए पैसा कानून लाए थे आदिवासी बिल लाए थे आपकी जमीन की रक्षा करने के लिए जल, जमीन, जंगल जंगल की रक्षा करने के लिए हमारा काम है आपका जल आपका जमीन और आपका जंगल उसकी रक्षा करना हमारा काम है हम करके दिखाएंगे आपको अच्छा एक और सवाल बीजे निपी ने आपको जल नहीं दिया जंगल नहीं दिया जमीन नहीं दि मगर हर छे साथ महीने आपको एक निया नाम क्यों देते हैं अलग अलग नाम देते रहते हैं आपको तो मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी गरीबों की कमजोर लोगों की छोटे दुकानदारों की बेरोजगार युवाओं की सरकार बनाएगे और जो यहां बेरोजगार युवाओं हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ नरेंद्रों मोदी ने दो करोड युवाओं को रोजगार देने की बात की थी फैल, जिरो, पाँच, 27,000 युवाओं को 24 गंटे में अपना रोजगार खोना पड़ता है नरेंद्रों मोदी जी की सरकार में मैं आपसे दो करोड का जूट नहीं बोलूँगा, सचा ही बता दूँगा 22 लाग सरकारी नौकरिया का लिया हैं उनको मैं बढ़ के दिलवा दूँगा साल के अंदर एक साल के अंदर और 10 लाग युवाओं को 10 लाग युवाओं को पंचायतों में रोजगा दिया जा सकता है 10 लाग युवाओं को काम की बात करनी है यहाँ आजाओ Congres party को समतन दो Congress party को जिताओ हमारे candidate को जिताओ और काम करना शुरू करने दो आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर इतनी गर्मी में आप आई इसके लिए दिल से धन्यवाद नमस्कार जहिए